हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हमारा साइंस का सेकंड चैप्टर करने वाले हैं, जिसका नाम है thelivingworld. ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा हिंदी में, ठीक है। अ, इसका ये जो चैप्टर है हम तीन लेक्चर में करने वाले हैं। इसका लेक्चर वन ये है जो मैं करा रहा हूँ, इसके बाद आपको lecture two, lecture three available हो जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हो। ओके, अ, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिलते रहे। तो चलो स्टार्ट करते हैं चैप्टर। देखो हमारे चैप्टर का नाम क्या है, thelivingworld. क्या दिया गया है हमें यहाँ पर, अगर आप, आप देखोगे क्या लिखा हुआ है, list the things seen in the picture, say whether they are living और नॉन लिविंग थिंग्स। क्या बोल रहे हैं, ये जो हमें पिक्चर में चीज़ें दी गई है इनको लिस्ट करो, इनको आप बोल सकते हो लिखो, और इसमें कौन सी लिविंग थिंग्स है और कौन सी नॉन लिविंग थिंग्स है वो हमें बताना है। तो देखो पिक्चर में अगर आप देखोगे तो सबसे पहले हम लिविंग थिंग्स देखते हैं। तो लिविंग थिंग्स मतलब क्या, जो जीवित जो रहे उनको हम बोलते हैं। जैसे कि हमारी ये बर्ड्स है, ये क्या है, लिविंग थिंग है। और देखो ये जो बच्ची है ये भी हमारी क्या है, लिविंग थिंग है, ये बच्चा भी लिविंग थिंग है। तो आप लिख सकते हो कि गर्ल एंड बॉय ये लिविंग थिंग है। ये हमारा जो डॉग है ये भी लिविंग थिंग है। ये हमारी देखो जो मुर्गी है हेन, ये भी लिविंग थिंग है। और ये देखो ये जो मुर्गी के बच्चे हैं ये भी लिविंग थिंग है, जिसको हम चिक बोलते हैं। ओके, तो ये सारी हमारी लिविंग थिंग है। अभी देखो नॉन लिविंग थिंग, देखो लिविंग थिंग में और हमारा क्या आएगा, ये पेड़ जो ट्री है ये भी हमारा लिविंग थिंग है, पेड़ भी लिविंग थिंग में आता है। और हमारे देखो यहाँ भी पेड़ है, लिविंग थिंग में आएंगे। ओके, अब देखो अब नॉन लिविंग थिंग में क्या क्या आएगा। नॉन लिविंग थिंग में हमारा ये घर आ जाएगा, ये बकेट आ जाएगी, आप ये, अ, रोड बोल सकते हो, ये रोड भी नॉन लिविंग थिंग है, ये माउंटेन भी नॉन लिविंग थिंग है, ये क्लाउड भी नॉन लिविंग थिंग है। तो ये सब नॉन लिविंग थिंग है। ओके, अब देखो यहाँ पे क्या लिखा गया, अब आगे हम चलते हैं। कैन यू रिकॉल, मतलब क्या बोल रहे हैं, क्या आप याद कर सकते हो, क्या देखते देखते हैं क्या चीज़ें हमें याद करने बोला गया है। कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लिविंग थिंग्स, क्या बोल रहे हैं, जो कैरेक्टरिस्टिक है, जो खासियत है लिविंग थिंग की, वो क्या रहती है। तो देखो क्या है, there are many kinds of plants and animals around us. क्या बोल रहे हैं कि हमारे आजू-बाजू कई तरह के प्लांट मतलब पेड़ पौधे और एनिमल मतलब जानवर रहते हैं हमारे आजू-बाजू। ओके, आगे क्या है, they show some similarities and some differences. क्या बोल रहे हैं, जो हमारे आजू-बाजू पेड़ पौधे और जानवर रहते हैं वो कुछ कुछ सिमिलैरिटीज दिखाते हैं, मतलब उनमें कुछ समानताएं रहती है और उनमें कुछ अंतर भी रहते हैं। अब देखो एक डॉग है और एक चिड़िया है जो आपके आजू बाजू रहती है, ठीक है, आपके घर के बाजू में या घर के बाहर चिड़िया और डॉग है। तो देखो उ-, उन दोनों में क्या एकदम हर एक चीज़ समान है? नहीं, दोनों में क्या है, अंतर है, डिफरेंस है। तो वही बोल रहे हैं कि कुछ चीज़ें समान है, कुछ चीज़ें डिफरेंस है। जैसे कि, आ, जो एक चिड़िया है उसको भी सांस लेने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, डॉगी है उसको भी सांस लेने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, समानता हो गई। और दूसरी बात, एक जो चिड़िया है उस वो क्या खाती है, वो कीड़े मकोड़े खाती है, और जो डॉगी रहता है वो क्या खाता है, वो, आ, अभी आप बोल दो वो जो मटन रहता है, चिकन रहता है, उसको जो भी, आ, उसे गोश्त ये सब मिलता है वो सब खाता है। तो देखो खाने में दोनों के क्या है, डिफरेंस है, अंतर है। तो यही बोल रहे हैं कि कुछ कुछ समानताएँ रहती है और कुछ कुछ डिफरेंस रहते हैं जो भी लिविंग थिंग हमारे आजू बाजू रहते हैं उनमें। अब आगे क्या है, Yet with the help of the certain features we can tell that they are all living things. क्या बोल रहे हैं? फिर भी उनमें उनमें कुछ ऐसे खास फीचर्स रहते हैं, उनमें कुछ ऐसी खासियत रहती है जिससे हम बता सकते हैं वो लिविंग थिंग्स है। ठीक है, These features are not seen in non living things. क्या बोले, ये जो फीचर्स है, जो खासियत है, जो लिविंग थिंग में रहते हैं वो नॉन लिविंग थिंग में नहीं रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो लिविंग थिंग रहता है वो क्या करता है, वो बढ़ता है, ठीक है, बूढ़ा होता है। सबसे पहले देखो छोटा रहता है, लिविंग थिंग कैसे छोटे से बड़ा होता है, बूढ़ा होता है, फिर मर जाता है। ठीक है, ये लिविंग थिंग की खासियत। लेकिन वही नॉन लिविंग थिंग अगर रहेगा वो कैसा रहता है, वो ना बढ़ता है, ना बूढ़ा होता है, ना उसको खाने के लिए कुछ चाहिए, ना पीने के लिए कुछ चाहिए, वो हमेशा वैसे का वैसा ही रहता है। ठीक है, क्लियर। चलो आगे चलते हैं। Such features are said to be characteristic of living things. क्या बोल रहे हैं, ये कैरेक्टर, ये फीचर्स जो लिविंग थिंग में रहे और नॉन लिविंग थिंग में नहीं रहे उसे हम बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लिविंग थिंग्स। मतलब वो खासियत रहती है लिविंग थिंग के। Let us study this characteristic. क्या बोले, चलो हम ये कैरेक्टरिस्टिक, ये जो खासियत है लिविंग थिंग की, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। क्या है देखते हैं, आगे चलते हैं। अभी देखो यहाँ पे आपको क्या बोल रहे हैं, कैन यू टेल, मतलब क्या आप बता सकते हो। क्या है देखो, what differences do we see between the young ones and the adults in the picture. यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि हम क्या अंतर देखते हैं एक यंग वन जो एक छोटा बच्चा है उसमें और एक अडल्ट जो है, जो जवान इंसान है उसमें, और बस यही दो दिया गया। क्या बोल रहे हैं कि आप क्या अंतर देखते हो एक छोटे बच्चे और एक अडल्ट में, मतलब एक छोटा बच्चा और एक बड़े इंसान में आप क्या डिफरेंस देखते हो ये पिक्चर में। तो देखो यहाँ पे हमें बताया गया है क्या डिफरेंस है, नीचे देखो आपको बताया गया है जो एक बच्चा है और जो एक बड़े इंसान है उनमें और एक जो बूढ़े बूढ़े इंसान है, सब इनके बारे में हमें नीचे दिया गया है क्या डिफरेंस हम देखेंगे। क्या बोल रहे हैं, a baby grows up to become an adult person, women और मैन। क्या बोल रहे हैं कि एक जो छोटा बेबी रहता है वो बड़ा होकर एक अडल्ट बनता है, या तो वो वुमेन बनेगा या तो मैन, मतलब या तो एक औरत या तो आदमी वो बड़ा होकर बनता है। ठीक है, ये तो हम सबको पता है। एक छोटी बच्ची जो रहेगी वो बड़ी होकर क्या बनेगी, एक वुमेन, वुमेन बनेगी। ठीक है, अगर वही छोटी, छोटा बच्चा रहे तो बड़ा होकर क्या बनेगा, मैन बनेगा, ये तो हमें पता है। अब आगे क्या है, during the period of its growth the baby gain in height, weight and strength. क्या बोल रहे हैं कि जब वो बच्चा है वो जब बढ़ता है तो ये बढ़ने के समय क्या होता है, उसकी हाइट बढ़ती है और उस बेबी का गेन होता है किसमें, हाइट में, मतलब ये उसकी ग्रोथ किस किसमें होती है? पहले तो हाइट में ग्रोथ होती है, ये हमने अभी अभी मैंने आपको बताया कि जो बेबी बढ़ता है तो उसकी हाइट में ग्रोथ होती है, उसका वेट, उसका वजन बढ़ता है, उसकी स्ट्रेंथ और उसकी ताकत बढ़ती है। ये तो आपको पता है, एक छोटा जो बच्चा रहता है जब वो बड़ा होता है तो क्या होता है उसका, तो देखो हाइट तो बढ़ती है, साथ साथ में उसका वेट, उसका वजन भी बढ़ता है और उसकी स्ट्रेंथ, उसकी ताकत भी बढ़ती है, ठीक है। In the same manner all animals grow into adults in a certain period. क्या बोले, इसी तरीके से सारे जानवर बड़े होकर अडल्ट बनते हैं, यही सेम तरीके से। पहले वो छोटे रहते हैं, क्या बोले, जैसे इंसान है ना, इंसान का बच्चा छोटा रहता है, बड़ा होके वुमेन या तो मैन मैन बनता है, और उस बड़े होने के समय उसकी हाइट बढ़ती है, उसका वजन बढ़ता है और उसकी ताकत बढ़ती है। सेम तरीके से जो एक जानवर का बच्चा रहता है वो भी बढ़ता है, छोटा रहता है वो बड़ा होता है, और इस बड़े होने के टाइम पर क्या होता है, उसकी हाइट बढ़ती है, उसका वजन बढ़ता है, उसकी ताकत बढ़ती है, ठीक है। जानवर में भी सेम होता है। अब आगे क्या है, देखो यहाँ पे हमें बताया गया है, एक छोटा बच्चा है, बड़ा हुआ, फिर बड़ा होकर अडल्ट बन गया, ठीक है। तो वही एग्जाम्पल हमें जानवर के दिए गए। एक छोटा सा डॉगी है, ठीक है, वो डॉगी थोड़ा बड़ा हुआ और वो बड़ा होकर एकदम अडल्ट में बन गया, ओके। तो ये एग्जाम्पल हमें यहाँ पर दिया गया है। अब आगे चलते क्या है, humans require eighteen to sorry generally human require eighteen to twenty one years for this growth. क्या बोल रहे हैं कि आमतौर पर जो ह्यूमन रहते हैं, जो इंसान रहते हैं, उन्हें अडल्ट मतलब एक मैन बनने में 18 टू 21 ईयर्स लगते हैं, ठीक है। 18 टू 21 ईयर्स लगते हैं एक इंसान को अडल्ट में एंटर करने के लिए, अपने अडल्टहुड में एंटर करने के लिए, ओके। अब आगे क्या है, find out how long it takes for the young ones of hens, cows and dogs to grow into adults. क्या बोल रहे हैं कि अब फाइंड आउट मतलब पता लगाओ, आपको क्या बोल रहे हैं कि आप पता लगाओ कि एक जो हेन, जो मुर्गी का बच्चा रहता है, एक काउ जो गाय का बच्चा रहता है, और एक डॉग जो डॉगी का बच्चा रहता है, कुत्ते का जो बच्चा रहता है, इनके बच्चों को बड़े होकर अडल्ट बनने में कितना समय लगता है, ये आपको पता लगाने बोला गया है, आपको काम दिया गया है, ठीक है। तो ये आप पता करके कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ओके। इनको कम समय लगता है, हम इंसान लोग को ज्यादा समय लगता है, इनको कम समय लगता है अडल्ट बनने में। चलो अभी आगे चलते हैं, देखते हैं क्या है। अब देखो यहाँ पर हमें कुछ एक्सपेरिमेंट करा करके दिखाया गया है। क्या है देखो, ट्राई दिस, ये हमें ट्राई करने बोला गया है। क्या है, tie a thread to the tip of potted sapling. क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि आप क्या करो, एक थ्रेड बांधो, tie a thread to the tip of a potted sapling. देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि आप एक थ्रेड बांधो, एक जो सैपलिंग लगा रहेगा, जो छोटा सा पौधा लगा रहेगा, उसके टिप पर, उसके ऊपर एक ऐसे धागा बांध दो, ठीक है, ऐसे एकदम स्ट्रेट थ्रेड बांध दो, स्ट्रेच हुआ। बाकी क्या बोले, keep the thread stretched and tie it to a peg और नेल अबव द प्लांट. देखो क्या बोल रहे हैं, जो थ्रेड आप बांधोगे उस छोटे से पौधे से, तो क्या करना है आपको, उस थ्रेड को एकदम स्ट्रेच रखना है, एकदम खींच कर रखना है, और उसको क्या करना है, किसी लकड़ी से या तो किसी नेल से बांध कर आपको रखना है, ठीक है, पेड़ के ऊपर इस तरीके से।
ठीक है, अब आगे क्या है, what do you observe after 10 to 15 days. क्या बोले यहाँ पर कि 10 से 15 दिन बाद आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हो, क्या देख रहे हो। तो यहाँ पर देखो आप क्या देखोगे, जो प्लांट के ऊपर जब आप ऐसे थ्रेड बाँध दोगे, ऐसे एकदम स्ट्रेच किया हुआ, तो 10 से 15 दिन बाद वो प्लांट बड़ा हो जाएगा। और जो आपने थ्रेड को एकदम स्ट्रेच करके बांधा रहेगा ना, वो थ्रेड कुछ इस तरीके से क्या हो जाएगा, ऐसे ढीला हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये प्लांट बड़ा हुआ, तो अब ये, ये थ्रेड की हाइट, सॉरी, ये जो पौधा है हमारा ये बड़ा हुआ, तो क्या हो गया, ये पौधे की हाइट बढ़ी, तो ये थ्रेड क्या हुआ, थ्रेड और ऊपर गया, तो जो स्ट्रेच किया हुआ था अब वो ढीला हो गया। ओके, इस तरीके से हमें ये चेंजेस देखने मिलेंगे। देखो आगे क्या बोल रहे हैं, what tells us that the plant has grown taller. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि हमें क्या, हमें क्या बता रहा है, हमें कैसे पता चल रहा है कि जो हमारा प्लांट है, हमारा जो पौधा है वो लंबा हो गया है। कैसे पता चलेगा? क्योंकि देखो यहाँ पे ये थ्रेड एकदम स्ट्रेच हुआ था, यहाँ पे ये थ्रेड क्या हो गया है, क्या हो गया, लूज हो गया है। इससे हमें पता चल रहा है कि जो प्लांट है बढ़ गया है, क्योंकि ये, ये प्लांट की हाइट बढ़ी तो ये थ्रेड की यहाँ पे जो ये हाइट थी कम हुई, तो इसके लिए लूज हो गया है। इससे हमें पता चल रहा है कि हमारा प्लांट जो है बढ़ गया है। बाकी क्या है, in all plants it is mainly the width and height of the stem that grows. क्या बोल रहे हैं कि हर प्लांट में उसकी जो विड्थ रहती है और जिसकी हाइट रहती है, किसकी, स्टेम की। स्टेम मतलब क्या बोलोगे, जो डाल रहती है उसकी, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं कि हर एक प्लांट में क्या होता है, जो, आ, जो डाल रहती है उसकी विड्थ, मतलब जो डा-, डाल की जो मोटा, आ, क्या विड्थ को आप क्या बोलोगे, जो मोटापा रहता है डाल का, वो मोटी होती है और उस डाल की हाइट बढ़ती है, ठीक है। मेनली ऐसे ही होता है प्लांट में। As they grow some plants develop branches while others do not. क्या बोल रहे हैं कि प्लांट जैसे जैसे बढ़ते हैं तो प्लांट में क्या होता है, ब्रांचेस मतलब शाखा आती है, ओके, और कुछ प्लांट में नहीं आती है, ठीक है, ओके। तो देखो प्लांट हमारी लिविंग थिंग है, ये तो हमें पता है, क्योंकि प्लांट भी अपना खाना बनाते हैं, सांस लेते हैं, सब कुछ करते हैं। प्लांट भी बूढ़े होते हैं, मर जाते हैं, लेकिन प्लांट एक जगह से दूसरी जगह चल कर नहीं जाते, वो अपनी जगह पर ही लंबे होते हैं और उसके बाद बूढ़े होते हैं, मर जाते हैं, ठीक है। तो ये इससे हमें पता चलता है ये लिविंग थिंग है। अब देखो आगे क्या है, though all living things grow, animals grow only for a certain period. क्या बोल रहे हैं कि भले से हर एक जो लिविंग थिंग्स है, जो जीव है वो बढ़ते हैं, जो एनिमल रहते हैं, जो जानवर रहते हैं, वो कुछ समय तक ही बढ़ते हैं, मतलब कुछ समय बढ़ने के बाद वो रुक जाते हैं, जो एनिमल्स रहते हैं। Plants on the other hand grow as long as they live. क्या बोल रहे हैं, लेकिन जो प्लांट रहते हैं, जो पेड़ पौधे रहते हैं, वो तब तक बढ़ते रहते हैं जब तक, जब तक वो जिंदा रहते हैं। अभी हम इंसान कैसे रहते हैं, 18 से 20 साल में हम बढ़ जाते हैं, उसके बाद हमारी हाइट रुक जाती है, हमारी हाइट नहीं बढ़ती है। उसके बाद हम क्या होता है, बूढ़े हो जाते हैं, हम वही हाइट के रहते हैं। लेकिन जो प्लांट रहते हैं वो जब तक रहेंगे 50 साल, 60 साल, 100 साल, जब तक वो जिंदा रहेंगे तब तक वो बढ़ते रहते हैं, ऐसा यहाँ पर बोल रहे हैं। ओके, चलो आगे चलते हैं। The growth of living things occur, uh, from within the body, which means that growth occur in all parts of the body. क्या यहाँ पर बोल रहे हैं देखो, जो ग्रोथ रहती है लिविंग थिंग्स की, वो क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर से बढ़ता है। मतलब हमारे जो बॉडी के अंदर है हमारे वो भी ऑर्गन्स बढ़ते हैं, जिससे हमें क्या पता चलता है कि ग्रोथ जो है हमारे हर एक बॉडी के हिस्से में होती है। ऐसा नहीं है कि आपकी हाइट बढ़ी है लेकिन आपका जो अंदर के जो ऑर्गन्स हैं वो उतने के उतने ही रह गए हैं, नहीं, आपके अंदर के जो ऑर्गन्स है, हार्ट हो गया है, आपके जो आप समझ लो पेट के अंदर जो भी ऑर्गन्स है, आपके जो फेफड़े हो गए हैं, जो लीवर हो गया है, ये सब भी आपके हाइट के साथ बढ़ते हैं। ओके, तो अभी देखो यहाँ पर हमें कुछ एग्जाम्पल दिया गया है पेड़ का लेकर कि कैसे पेड़ बढ़ते हैं। क्या यहाँ पे growth in banyan and coconut trees, ये हमारा देखो बेनियन ट्री है और ये कोकोनट ट्री है। छोटे पे देखो ऐसे दिखते हैं कोकोनट ट्री, बेनियन ट्री, फिर थोड़े बड़े होते हैं वो कुछ इस तरीके से दिखते हैं। ये हमारा बेनियन ट्री है, कोकोनट ट्री है। उसके बाद जब वो एकदम बड़े हो जाते हैं तब इस तरीके से दिखता है हमारा बेनियन ट्री और ये कोकोनट ट्री। ठीक है, सेम इंसान जैसे ये भी बढ़ते हैं, छोटे थोड़े बड़े हुए फिर एकदम बड़े हो गए। ओके, आई होप आप समझ गए हो। अभी आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पर आपको क्या बता रहे हैं, यहाँ पर हमें क्या है, यूज योर ब्रेन पावर, आपको अपने दिमाग का इस्तेमाल करने बोला गया है। क्या है, what differences do you see in growth of trees like the mango, banyan and peepal and that of the bamboo, coconut and toddy palms. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो पेड़ है, अलग-अलग जो पेड़ है जो बढ़ते हैं, जैसे कि मैंगो, बेनियन एंड पीपल और बैम्बू, कोकोनट, टोडी पाम्स, इसमें आप क्या डिफरेंस देखते हो, क्या अंतर देखते हो? ये जो पेड़ बढ़ते हैं इनके बढ़ने के प्रोसेस में आपको कुछ डिफरेंस दिखता है, कुछ अंतर दिखता है? तो देखो क्या आप इसमें लिख सकते हो, आप लिख सकते हो इसमें कि सबसे पहले देखो मैं आपको बताता हूँ क्या होता है। जो हमारा मैंगो, बेनियन एंड पीपल, जो ये तीन पेड़ रहते हैं ना, इसमें क्या होता है, इनके ब्रांचेस निकलते हैं, ब्रांचेस और उसमें से भी छोटी-छोटी ब्रांच निकलती है, ये बड़े होते हैं। ठीक है, और जो हमारा बैम्बू, कोकोनट और टोडी प्लांट है जो, इसमें क्या रहता है, ये सीधे सीधे बड़े होते हैं, इसमें से ब्रांच नहीं निकलती, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। ये जो हमारा कोकोनट ट्री है, इसमें कोई ब्रांच है, सिंगल एक पेड़ देखो सीधा सीधा बन गया है। और ये जो हमारा बेनियन ट्री है, इसमें क्या है देखो ढेर सारे ब्रांचेज है और इसमें से भी छोटे छोटे ब्रांच निकले हैं, तो यही इन दोनों के ग्रोथ में डिफरेंस आता है। तो आप इसका आंसर लिख भी सकते हो। आप कैसे लिख सकते हो, आप लिखोगे during the growth of mango, banyan and peepal many branches and some branches are given out. मतलब क्या हुआ कि जब आ, हमारा मैंगो, बेनियन और जो पीपल ट्री है जब बढ़ता है तो उसमें से बहुत सारे ब्रांचेस निकलते हैं और उसमें से भी छोटी-छोटी ब्रांचेस निकलते हैं। ओके, और आगे आप क्या लिखोगे दूसरे प्लांट के लिए आ, कि bamboo, coconut and toddy plants do not develop branches, they grow tall without branching. मतलब कि जो हमारा बैम्बू प्लांट है, कोकोनट प्लांट है और टोडी प्लांट जो है, इसमें से ब्रांचेस नहीं निकलते, वो सिंगल एक पेड़, एक सिंगल यहाँ पे देखो, जैसे आप देख सकते हो, ये ऐसे बिना ब्रांच के ऐसे सीधे लंबे हो जाते हैं और फिर उसके बाद ऊपर इनका फ्रूट लगता है और जो भी पत्ती होती है लगती है। ओके, ये डिफरेंस है कोकोनट, बैम्बू और टोडी प्लांट में और मैंगो, बेनियन एंड पीपल में। ओके, चलो आगे चलते हैं अभी। अब हमारा क्या है, food is necessary for growth. क्या बोल रहे हैं कि खाना ज़रूरी है बढ़ने के लिए, तो वो चाहे इंसान हो, चाहे जानवर हो, चाहे पेड़ पौधे हो, सबको खाना ज़रूरी होता है बढ़ने के लिए। तो वो वही हम यहाँ पर देखने वाले हैं। कैसे? Plants make their own food in sunlight. क्या बोल रहे हैं, जो प्लांट होते हैं हमारे, जो पेड़ पौधे होते हैं, वो अपना खाना सनलाइट में, सूरज की रोशनी में बनाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा छोटा सा प्लांट है, यहाँ पे सूरज है, वो सूरज की रोशनी से अपना खाना बना रहे हैं। कैसे, वो बता रहे हैं। Plants produce food from water, nutrients in the soil and the carbon dioxide present in the air. क्या बोले, जो प्लांट रहते हैं वो अपना खाना बनाते हैं पानी से, न्यूट्रिएंट्स जो सॉइल में जो न्यूट्रिएंट्स रहती है उससे, और कार्बन डाइऑक्साइड जो हवा में मौजूद रहती है उससे। देखो यहाँ पर ये हमारा छोटा सा पौधा है, सूरज की रोशनी है, ये क्या करेगा, जमीन से जो पानी है वो पानी लेगा और जो मिट्टी का जो, जो न्यूट्रिएंट्स है वो लेगा, और जो हवा में कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद है उसको लेगा, और सूरज की रोशनी को लेगा और अपना खाना वो तैयार कर लेगा। ठीक है, इस तरीके से इन चीज़ों का इस्तेमाल करके जो प्लांट हमारा है वो अपना खाना तैयार करता है। और ये जो प्रोसेस जिससे अपना खाना तैयार करता है प्लांट, उसको हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। ठीक है, ये आपने पिछले क्लास में भी पढ़ा होगा। चलो आगे चलते हैं अभी। This process takes place in the leaves of plant. क्या बोल रहे हैं कि जो प्रोसेस है खाना बनाने का, जो प्रोसेस होता है ये प्लांट के लीव्स में, पत्तियों में होता है। ठीक है, जो प्लांट अपना खाना कहाँ पे बनाते हैं, अपने पत्तियों में। यही पत्तियों में यहाँ से पानी ये लेकर आएँगे और मिट्टी से न्यूट्रिएंट्स लेके आएँगे और हवा से कार्बन डाइऑक्साइड लेंगे अपनी पत्तियों में और सूरज की रोशनी लेंगे। सब ये लेने के बाद पत्तियों में खाना बनाएँगे और पूरे प्लांट में सप्लाई करेंगे खाने को। आगे क्या है, it is brought about in the presence of sunlight with the help of the chlorophyll in the leaves. क्या बोल रहे हैं, ये जो काम है खाना बनाने का, जो प्रोसेस है, इसको पूरा किया जाता है सनलाइट, मतलब सूरज की मौजूदगी में, जब सूरज हमारा रहता है उस टाइम पे किया जाता है। और ये जो प्लांट है ये अपना खाना बनाने का प्रोसेस क्लोरोफिल की मदद से करते हैं, जो लीव्स में रहते हैं। ठीक है, लीव्स में क्लोरोफिल रहते हैं, उसकी मदद से पेड़ अपना खाना बनाते हैं। चलो अभी आगे चलते हैं। This process of food production is called photosynthesis. देखो ये बात वही वही बोले जो मैंने आपको यहाँ पे बताया है कि इस प्रोसेस को, जो प्लांट अपना जो खाना बनाते हैं, इस प्रोसेस को, इस काम को हम फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। वही यहाँ पर आपको बताया है। ठीक है, ये फोटोसिंथेसिस, ये वाला आप वर्ड याद रखो, आपको याद रखना चाहिए। फोटोसिंथेसिस क्या होता है, जो प्लांट जो अपना खाना बनाते हैं, जो फूड प्रिपेयर करते हैं, उसको हम फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। During this process plants give give out oxygen. क्या बोल रहे हैं, इस प्रोसेस के टाइम पर जब प्लांट अपना खाना बनाते हैं, इस दौरान वो बाहर ऑक्सीजन छोड़ते हैं।
ठीक है, देखो जब प्लांट अपना खाना बनाता है ना लीव्स में, तो खाना बनाने के समय वो अपनी लीव्स से ऑक्सीजन बाहर छोड़ता है, कार्बन डाइऑक्साइड लेता है जो हमारे लिए अच्छी गैस नहीं है, तो वो लेता है अपनी पत्तियों में और बाहर ऑक्सीजन छोड़ता है जिससे हम सांस लेते हैं। ओके, हम सांस छोड़ते हैं कौन सी? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, और प्लांट कौन सी सांस लेता है? कार्बन डाइऑक्साइड, और प्लांट कौन सी छोड़ता है? ऑक्सीजन। ओके, हम लेते हैं ऑक्सीजन, छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। प्लांट क्या करता है? लेता है कार्बन डाइऑक्साइड, छोड़ता है ऑक्सीजन। ओके, तो इस तरीके से प्लांट और इंसान जो है एक दूसरे पर निर्भर है। ओके, चलो अभी आगे। Plants appear mainly green in colour due to chlorophyll in them. क्या बोल रहे हैं? जो हमारा प्लांट होते हैं, जो पौधे होते हैं, वो ग्रीन हमें दिखती है, हरे भरे दिखती है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर क्लोरोफिल रहता है। क्या रहता है? क्लोरोफिल। देखो अगर आपको कोई आपसे क्वेश्चन पूछा कि प्लांट ग्रीन क्यों रहते हैं, उनकी पत्तियाँ हरी भरी क्यों रहती है, तो आप बोल सकते हो क्योंकि उनके अंदर क्लोरोफिल होता है, इस कारण हमें उनका कलर ग्रीन दिखता है, हरा दिखता है। क्लियर? चलो आगे चलते हैं अभी। अब देखो यहाँ पर आपको क्या बता रहे हैं, ये हमारे एनिमल्स कुछ दिखाए गए हैं पिक्चर में। क्या लिखा है? Intake of food by animals. क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि हमारे जो ये एनिमल है, जो जानवर है, इनका इंटेक ऑफ फूड मतलब ये क्या खाना खाते हैं वो दिखाया गया है। देखो यहाँ पे एक बर्ड है जो मछली खा रही है, ये हमारी यहाँ पे मुर्गियां हैं, दो मुर्गी जो क्या कीड़े मकोड़े खा रहे हैं ये घास में से। और ये हमारा टाइगर है, टाइगर क्या खा रहा है? देखो कोई हिरन या ऐसा कुछ है, डियर, वो खा रहा है। और ये हमारा हॉर्स है, हॉर्स क्या खा रहा है? ग्रास खा रहा है, घास खा रहा है। ठीक है, तो ये अलग-अलग जानवर के अलग-अलग क्या है, खाने हैं। अब देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, animals however do not have chlorophyll. क्या बोल रहे हैं? जो एनिमल होते हैं, जो जानवर होते हैं, उनके अंदर क्लोरोफिल नहीं होता है, सिर्फ प्लांट के अंदर होता है। They do not produce their own food. तो क्या होता है, जो एनिमल रहते हैं वो खुद का खाना खुद नहीं बना पाते हैं। प्लांट कैसे है, प्लांट को किसी की जरूरत नहीं है, वो अपना खाना खुद बना लेते हैं, मतलब किसी और जानवर की जरूरत नहीं है, किसी और, वो अपना खाना खुद बनाते हैं। लेकिन जो एनिमल रहते हैं ये अपना खाना खुद नहीं बना सकते हैं, तो क्या करेंगे ये, दे सर्च फॉर फूड, ये खाने की तलाश करते हैं। Animals such as goats, sheeps, horses eat grass while, while wild animals such as tigers and lions meet their need for food by hunting other animals which live on plants. क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, देखो मैं आपको समझाता हूँ। जानवर जैसे कि बकरी, शीप, हॉर्स मतलब घोड़ा, ये जानवर जो है बकरी, शीप और घोड़ा, ये खाते हैं ग्रास मतलब घास फूस खाते हैं। और जो वाइल्ड एनिमल होते हैं, जो जंगली जानवर होते हैं, जैसे कि टाइगर, लायन, ये जानवर जो रहते हैं, इनका जो खाने की जो रिक्वायरमेंट, जो ज़रूरत रहती है, वो कैसे पूरी होती है? ये दूसरे जानवरों का शिकार करते हैं और उनको खाते हैं। ये दूसरे जानवर कौन से रहते हैं? शाकाहारी जानवर, जो क्या प्लांट, पेड़ पौधे ये सब खाते हैं। इन जानवरों का शिकार करके टाइगर, लायन अपना पेट भरते हैं। क्लियर आपको क्या आ, क्या मैं बोल रहा था? तो वही यहाँ पर बोल रहे हैं कि प्लांट अपना खाना खुद बनाते हैं, किसी भी जानवर को नहीं मारते हैं, कुछ भी नहीं करते, वो अपना खाना सूरज से, कार्बन डाइऑक्साइड से, पानी से बना लेते हैं। लेकिन जो जानवर रहते हैं वो खाना खुद नहीं बना पाते हैं। कुछ कुछ जानवर क्या करते हैं, घास फूस खाते हैं, और कुछ जानवर जो रहते हैं वो उसी घास फूस खाने वाले जानवर को खाते हैं। ओके, अब देखो यहाँ पर हमें बॉक्स में क्या बताया गया है, the intake of food and the resultant growth is an important characteristic of living things. क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो इंसान, जो भी हमारे लिविंग थिंग है, जो भी जीव है, वो जो खाना खाते हैं और उससे रिजल्ट क्या होता है, वो बढ़ते हैं। ठीक है, हाइट में, वेट में, सब चीज़ में वो बढ़ते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है कि हम खाना खाते हैं और हमारा हाइट, वेट और जो स्ट्रेंथ है वो सब बढ़ती है। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पर है रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन क्या होता है? रेस्पिरेशन मतलब कि जो हम सांस लेते हैं, इस प्रोसेस को रेस्पिरेशन बोलते हैं। तो ये सिर्फ इंसान के अंदर नहीं होता है, ये जानवरों के अंदर भी होता है, इंसान के अंदर और पेड़ पौधों के अंदर भी होता है। तो वही हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो देखो यहाँ पर वही आपको बोला गया है कि ऑब्जर्व एंड डिस्कस, मतलब कि देखो और इसकी चर्चा करो, डिस्कस करो। तो देखो यहाँ पे हमें पिक्चर में एक लीफ ऑफ अ प्लांट दिखाया गया है, मतलब कि एक पेड़ की पत्ती दिखाई गई है एकदम जूम करके बड़ा करके। और यहाँ पर हमें दिखाया गया है एक मछली है, एक फिश है, उसके गिल्स दिखाई गए हैं, मतलब उसके जो गिल्स रहते हैं जहाँ से वो सांस लेती है मछली, उसको दिखाया गया है। और ये एक इंसान का, इंसान की पिक्चर है जहाँ पे इंसान की देखो नोज, मतलब नाक को इसे दिखाया गया, पॉइंट आउट किया गया है, जिससे वो सांस लेता है अंदर। तो यहाँ पे क्या लिखा है, रेस्पिरेशन इन लिविंग थिंग्स, मतलब कि सांस लेने का जो प्रोसेस है वो लिविंग थिंग में कैसा होता है, ये पिक्चर द्वारा बताया गया है। तो देखो अभी क्या है यहाँ पर, हमें यहाँ पर क्या बताया गया है, देखो मैं आपको बता देता हूँ। जो प्लांट है ना, ये सांस कैसे लेते हैं, अपने जो प्लांट रहते हैं, पेड़ पौधे रहते हैं, ये सांस अपने पत्तियों के थ्रू, लीव्स के थ्रू सांस लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो, ये जो प्लांट है ना, ये सांस कैसे ले रहा है, यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड अपने पत्ती में लिया, मतलब कि इसने सांस अंदर लिया, उसके बाद यहाँ से उसने ऑक्सीजन बाहर छोड़ दिया, मतलब वो सांस बाहर छोड़ रहा है। ठीक है, तो ये हुआ, पत्तियों द्वारा प्लांट सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं। ये पत्ती पे ना अगर आप मैग्नीफाइंग ग्लास लगाओगे ना, एकदम बड़ा करके देखोगे ना, तो पत्तियों पे आपको छोटे-छोटे होल्स दिखेंगे, पोर्स दिखेंगे, जिसमें से ये पत्तियाँ सांस लेती है। जो पेड़ रहते हैं, जो पौधे रहते हैं, वो सांस लेते हैं। ओके, अब आते हैं हम मछली के ऊपर, फिश के ऊपर।
फिश कैसे सांस लेती है देखो, जो हमारी मछली रहती है ना वो पानी के अंदर रहती है, तो क्या करती है वो सांस जब लेती है ना तो पानी वो अपने अंदर लेती है और क्या करती है, जो पानी में ऑक्सीजन जो रहता है वो सोख लेती है अपने गिल्स में, और जो बाकी पानी रहता है वो अपने गिल्स के थ्रू बाहर कर देती है। ठीक है, आप समझे? पानी को मछली अंदर लेती है, उसका ऑक्सीजन अपने अंदर सोख लेती है और पानी को बाहर अपने गिल्स के थ्रू निकाल देती है। इस तरीके से मछली पानी के अंदर सांस लेती है। अगर ये गिल्स नहीं रहेंगे ना तो मछली पानी में सांस ही नहीं ले पाएगी। हम इंसान के पास गिल्स नहीं रहते हैं ना, इसीलिए हम सांस पानी में नहीं ले सकते हैं, लेकिन मछली ले सकती है। आप देखो इंसान, इंसान कैसे सांस लेता है आपको मालूम है? और नाक से क्या करता है, ऑक्सीजन अंदर लेता है और इसके बाद ऑक्सीजन उसके फेफड़ों में आता है, फिर ये वो बाहर वापस छोड़ता है कार्बन डाइऑक्साइड। ओके, हमें मालूम पड़ गया रेस्पिरेशन प्रोसेस प्लांट का, फिश का और इंसान का। इंसान के जैसे ही जानवर भी सांस लेते हैं, जैसे इंसान सांस लेते हैं सेम तरीके से जानवर भी लेते, लेते हैं। ओके, चलो अभी जानवर कौन से, जो जमीन पे रहने वाले जानवर है, मैं उसकी बात कर रहा था। अब यहां पर क्या है देखो, हमारा पहला पॉइंट क्या है, hold your hand in front of your nose और keep your hands on your chest, what do you feel. क्या बोल रहे हैं आपको कि आप क्या करो, आप अपना हाथ अपने नाक के सामने रखो या तो आप अपना हाथ अपने छाती पे रखो, आपको क्या फील हो रहा है? क्या आपको फील होगा? अगर आप अपना हाथ, अपना जो हाथ है, चलो उंगली ही अगर आप अपनी नाक पे रखोगे तो आपको क्या फील होगा? आप सांस अंदर ले रहे हो, बाहर ले रहे हो, आपको हवा अंदर बाहर जाते हुए फील होगी। और अगर आप अपना हाथ अपने छाती पे रखोगे तो भी आपको क्या फील होगा? आप सांस जब लोगे तो आपकी छाती थोड़ी सी फूक जाएगी, और जैसा आप सांस बाहर छोड़ोगे तो आपकी छाती थोड़ी सी रिलैक्स होगी। तो ये हम चीज़ें ऑब्जर्व करेंगे अगर अपने हाथ और अपना, अपना हाथ छाती पर रखे और अगर, अगर अपना हाथ नाक पे रखे तो। ओके, चलो अभी सेकंड पॉइंट देखते हैं क्या है। If you observe a sleeping dog, what movement of its belly do we see. क्या बोल रहे हैं कि अगर हम ऑब्जर्व करें, ध्यान से देखें एक सोते हुए डॉग को, एक सोते हुए कुत्ते को, तो हम क्या मूवमेंट, क्या हरकत देखते हैं उसके पेट पर, उसके पेट की हम क्या हरकत देखते हैं। तो देखो, अगर आपने नहीं देखा हो तो आप देखो, बाहर जाकर देखो, अगर आपके घर के बाहर डॉगी है एक भी सोता हुआ, तो आप देखोगे ना उसका पेट क्या होता है, जब वो सांस लेता है तो उसका पेट फूक जाता है, फू-, फूल जाता है उसका पेट, जो सांस बाहर छोड़ता है उसका पेट क्या होता है, रिलैक्स हो जाता है, पचक जाता है। तो फूलता है उसका पेट, पचकता है, फूलता है, पचकता है, ऐसा प्रोसेस चलते रहता है जब वो सोता है। तो जब डॉगी सोता है, क्यों? क्योंकि वो सोते, सोते टाइम भी तो सांस लेता है ना, ऐसा तो है नहीं सिर्फ जब जागेगा तभी सांस लेगा, सोते टाइम भी सांस लेता है। इसके लिए उसका पेट आपको क्या फूलते हुए और पचकते हुए दिखेगा। चलो अभी आगे चलते हैं।
यहाँ पर क्या है, living things need oxygen in order to live. क्या बोल रहे हैं, जो लिविंग थिंग्स रहते हैं, जो जीव रहते हैं हमारे पृथ्वी पर, उनको ऑक्सीजन की जरूरत है। किसके लिए? जिंदा रहने के लिए। Inhaling oxygen and exhaling the carbon dioxide formed in the body due to the use of oxygen is called respiration. क्या बोल रहे हैं कि ऑक्सीजन को अंदर लेना, सांस द्वारा ऑक्सीजन को अंदर लेना और उसको बाहर छोड़ना, किसके रूप में? कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में। इसको हम क्या बोलते हैं? रेस्पिरेशन बोलते हैं। ठीक है, मतलब कि हम क्या करेंगे, ऑक्सीजन को अंदर लेंगे, उसका यूज करेंगे और उसके बाद बाहर जब छोड़ेंगे कार्बन डाइऑक्साइड, तो इस प्रोसेस को हम रेस्पिरेशन बोलते हैं। बाकी क्या है, animals such as fish, snake, mouse etcetera have specific organs for respiration. क्या बोल रहे हैं कि जानवर जैसे कि मछली, स्नेक मतलब कि सांप, माउस मतलब चूहा, इन तीन जानवरों मतलब कि ये जानवर जो है, और इनके अलावा भी कई जानवर होते हैं जिनके पास कुछ खास ऑर्गन्स रहते हैं, कुछ खास अंग रहते हैं जिनसे वो सांस लेते हैं। जैसे कि मछली का ही ले लो, तो मछली का क्या रहता है, मछली अपने गिल्स से सांस लेती है। हम अपनी नाक से लेते हैं, लेकिन मछली कैसे गिल्स जो रहती है उससे लेती है सांस। ओके, हमारे फेफड़े वो सब रहते हैं, मछली का अलग रहता है ऑर्गन, जो हम आगे पढ़ेंगे, आपको आगे सब मालूम पड़ेगा, फिलहाल आप इतना समझ लो। अब आगे क्या है, on the other hand plants respire by means of microscopic pores on their stems and leaves. क्या बोल रहे हैं कि जो प्लांट रहता है, जो पेड़ रहते हैं, वो कैसे सांस लेते हैं? वो सांस लेते हैं जो उनके लीव्स पर, उनकी पत्तियों पर जो छोटे-छोटे पोर्स, मतलब छोटे-छोटे जो आप बोल सकते हो जो होल रहते हैं उनके द्वारा। मैंने आपको बोला है ना, पत्तियों पे छोटे-छोटे होल रहते हैं, उससे वो सांस लेते हैं। यहाँ पे देखो आपको एक एग्जांपल देकर भी बताया गया, देखो छोटे-छोटे होल दिख रहे हैं ना, इनके द्वारा पत्तियाँ जो रहती है, पेड़ जो रहते हैं, सांस लेते हैं। ओके, चलो अभी आगे क्या है देखो यहाँ पर, respiration is a characteristic of living things. क्या बोल रहे हैं, सांस लेना, रेस्पिरेशन मतलब सांस लेना, ये एक कैरेक्टरिस्टिक, एक खासियत है लिविंग थिंग की, जीव की, ठीक है, जो नॉन लिविंग थिंग में नहीं है। मतलब लिविंग थिंग रेस्पिरेशन करते हैं, मतलब वो सांस लेते हैं, सांस अंदर लेते हैं, बाहर छोड़ते हैं, रेस्पि-, रेस-, रेस्पिरेशन का प्रोसेस करते हैं, लेकिन जो नॉन लिविंग थिंग है ये प्रोसेस वो नहीं करते हैं। तो ये एक अंतर हमें मिल गया कि जो लिविंग थिंग है वो, वो उनमें रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है और नॉन लिविंग थिंग में नहीं होता है। अब देखो यहाँ पर क्या है, कैन यू टेल, क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, क्या देखो क्वेश्चन बोले क्या, सॉरी कैन यू रिकॉल, मतलब कि क्या आप याद कर सकते हो कौन सी चीज है, is all the food we eat use by the body. क्या बोल रहे हैं, क्या जो भी खाना हम खाते हैं वो हमारे शरीर द्वारा यूज किया जाता है, यूज होता है, ये आपको याद करने बोला गया, आपको बताने बोला गया है। तो देखो इसका एकदम सिंपल आंसर है जो हमने पिछले क्लास में किया है। अब बताओ, जो आप खाना खाते हो क्या वो पूरा का पूरा खाना आपके पेट में ही रह जाता है? नहीं ना, कुछ खाना आपके बॉडी से बाहर निकलता है। कैसे बाहर निकलता है? पॉटी के फॉर्म में, जो आप पॉटी करते हो। तो आप कैसे आंसर लिखोगे?
All the food that we eat is not used by the body, मतलब कि जो भी खाना हम खाते हैं वो हमारे शरीर द्वारा यूज नहीं किया जाता है। Some part which is not essential and some which is not digested is thrown out of the body. क्या बोल रहे हैं कि कुछ खाना जो हमारे बॉडी में जाता है हमारे लिए यूजफुल नहीं रहता या यूज नहीं किया जाता है, उसको हमारी बॉडी बाहर फेंक देती है डाइजेस्ट, डाइजेशन के थ्रू, डाइजेशन के प्रोसेस के थ्रू, मतलब पॉटी करके हम बाहर निकाल देते हैं। ओके, सेकंड क्वेश्चन क्या है? What is the, what is the unused part of food converted into? क्या बोल रहे हैं? जो हमारा अनयूज्ड पार्ट रहता है किसका? खाने का, मतलब खाने का जो, जो खाना हमारे हमारी बॉडी इस्तेमाल नहीं करती है तो उसको किस रूप में बदलकर बॉडी हमारे शरीर के बाहर निकालती है? सिंपल है, पॉटी। तो आप आंसर में क्या बोल सकते हो? The unused food is converted into excreta और फीसेस। क्या बोल रहे हैं कि जो खाना हमारे शरीर द्वारा नहीं यूज किया जाता है उसको एक्सक्रीटा या तो फीसेस में बदला जाता है। किसके द्वारा? हमारे बॉडी द्वारा। एक्सक्रीटा या फीसेस का मतलब क्या होता है? पॉटी। ओके, क्लियर? तो देखो हमने आज बहुत ज्यादा पढ़ लिया है, हम यहाँ पर अपना वीडियो रोकते हैं, आप भी बोर हो गए होंगे। हम अभी बाकी का जो है हम अगले लेक्चर में करेंगे, तो यहाँ तक आप अच्छे से पढ़ लो, रिवाइज कर लो। अगले लेक्चर में हम एक्सक्रीशन से स्टार्ट करेंगे। ओके, ये हमने अब तक सांस लेने वाला प्रोसेस और जो भी प्लांट को खाना चाहिए, कैसे वो खाना खाते हैं, क्या चीज़ खाते हैं, कैसे खाना बनाते हैं, सब हमने पढ़ा है। अब अगले लेक्चर से हम पढ़ेंगे एक्सक्रीशन की वो खाने को कैसे बॉडी के बाहर निकालते हैं, शरीर के बाहर निकालते हैं, उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। ओके, तो अभी जहां तक मैंने पढ़ा है अच्छे से पढ़ लो, रिवाइज कर लो। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.